राहूल गांधी के संसधियक शेत्र वाइनार कार्यालिया में तोड़ फोर्ड की घटना को लेकर दिये के ब्यान को उदेपूर की घटना से जोड़ने के मामले ने अब दोल पकड़ दिया है राहूल की ब्यान को उदेपूर में कनहिया लाल की हत्या से चोड़ने के बाद मामले में एक टीवी चैनल पर गलत खबर प्रसारित करने और उसे कई बीज़ेपी नेताओं द्वारा सोचल मीडिया में फ़राने को लेकर कॉंग्रस पार्टी कारेबाही की मांग उठा रही है जसको लेकर कॉंग्रस पार्टी के नेताओं चैरान रोमेश ने फाचपा राष्टी अध्यक्ष को पत्र लिखकर कारेबाही की मांग उठाई है हिमाचर प्रदेश कॉंग्रस पार्टी भी इसको लेकर पुलिस में शिकायक दर्स करेगी ये बात कॉंग्रेस राश्ट्य परवक्ता कुर्दीप राथोर ने श्म्मला में आयुचित पत्रकार पार्ता में कही है राथोर ने कहा की कॉंग्रेस पार्टी में इस बात को लेकर बहुत जादा आक्रोश है कि किस तरह से हमारे जो पार्टी के पूर्व अध्यक्ष है शिरी राउल गांदी जी उनकी छवी को लगातार धुमिल करने का प्रयास भारतिय जंता पार्टी जो है कर रहे हैं और अभी हाल में ही जो डॉक्टर्ड वीडियो आया है उसको लेकर पूरे देश में कांग्रेस जनों में ही नहीं आम लोगों में भी बहुत जादा आक्रोश है जिस चैनल ने ये चलाया था बाद में उन्होंने अपनी सफाही दी और माफी भी मांगी लेकिन हमें इस बात का अपसोस है कि भारतिय जनता पार्टी सरकार में जो पूरो मंत्री रहें इन्फॉर्मेशन एंड ब्रॉट कास्टिंग मिनिस्टर राजय वर्दन सिंग अड़ाठोर और कुछ और उनके सांसद है उन्होंने इस वीडियो को पूरे देश में सोशल मीडिया में चलाकर ब्रह किया है उनके खिलाफ जो है कॉंग्रिस पार्टी ने बहुत सारे राज्यों में कंप्लेंट लॉज की है हिमाचल में भी हम जो है करने जा रहे हैं हमारे जो इंटरनल कॉम्म्यूटेशन विभाग के परमुक शिरी जैराम रिमेश जी ने जेपी नड़ा जी को दो तारी को पत्र लिखकर उनसे सपश्टी करन की मांग की लेकिन अभी तक जो है उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया हमारा यह मानना है कि जगत प्रकाश्ट नड़ा जी जो भारतिय जंता पार्टी के राश्टी अध्यक्ष हैं उनको ऐसे लोगों के खिलाफ कारवाई करनी चाहि है जिन्होंने लोकतंतर का मजाक उड़ाया है और एक विपक्ष के नेता को बेवजा जो है पदनाम करने की कोशिश की है लेकिन अभी तक जो है इस तरह की कारवाई जो है भारतिय जंता पार्टी की तरफ से नहीं हुई है जो हमारे संदे को और ज्यादा पका करती है कि इ जबल हिमाचों के लिए ब्यूरो शिमला हिमाचल प्रदेश के विश्वस्निय ज्वेलर भूशिन ज्वेलर सोल